बजट सत्र के छठे दिन प्रिधानमंत्री मोदी ने राश्पती के अभिभाशन पर लाए गया धन्यवाद पिस्ताव पर लोगसभा को संबोदित या प्रिधानमंत्री ने कॉंग्रस पर हमलाग करते हुए कहा कि इस देश में सिर्फ सरकार ही नहीं बदली है सरुकार भी बदला है उन्होंने कहा कि अगर ये भी सरकार पिछ्वी सरकार के तरस पर चलती तो जम्मू कश्मीर से धारा 370 नहीं हटता लोगसभा में प्रिधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अगर हम कॉंग्रस की राह पर चलते तो शत्रू संपत्य कानून नहीं बनते चीफ अप डिफरेंस स्टाफ की नियोकती नहीं होती हम अपने लिए नई लीक बना कर नहीं चलते और वो सोच लीक से हट कर होती प्रिधार मंत्री ने कहा कि कुछ लोग कह रहे हैं किसी ये लाने की क्या जल्दी कुछ लोगों ने कहा कि हम हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं हम लोगों को बाटना चाहते हैं प्यम ने कहा कि जो लोग ऐसा कह रहे हैं वो टुकडे टुकडे सभधाय के लोगों के साथ हैं उनके साथ फोटो खिच्वा रहे हैं प्यम ने कहा कि ऐसी भाषा पाकिस्तान की है इन लोगों ने देश के मुसल्मानों को भ्रमित करने की कोशिश की है लेकिन अब इनका बय कश्मीर की पहचान बंब, बंदूक और आतंकबाद बनाकर रखती गई थी। उन्होंने कहा कि 1990 में ही कश्मीर की पहचान को दफना दिया गया था जब वहां से कश्मीरी पंडितों को भागना पड़ा था। शशी थरूर पर कटाक्श करते हूं, मोदी ने कहा कि आप तो कश्मीर के दमाद रहे हो, आपको तो वहां की बेटियों के बारे में सूचना चाहिए था। तक भारत के दुनिया की तीन सबसे बड़ी अर्थववस्थाओं में शामिल होने का विश्वास स्वेक्ट करते हूं, कहा कि देश को पांच हजार अरब डॉलर की अर्थववस्था बनाने में उत्रप्रदेश का अहम युद्दान होगा। उत्रप्रदेश निवेश पिया पार संभावनाओं को आगे बढ़ाने का एक अफसर दान करता है। शाही मुख्यमंतरी ने कहा कि डिफेंस कोरिडॉर के लिए यूपी में व्यापक संभावनाएं हैं। इसके लिए पॉल्सी भी आ चुकी है। साथ ही उन्होंने बताया कि डिफेंस कोरिडॉर के अंदर एक बहतर सुवधा उपलब दोगी। और यूपी में 17 गाओं को स्मार्ट बनाया जाएगा। फैजबाद से बीज़पी सांसद ललू सिंग ने कहा है कि ट्रस्ट में कौन लोग शामिल हैं इस बाज से उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता। ये सरकार का काम है कि ट्रस्ट में कौन लोग रहेंगे कौन नहीं। सबसे बड़ी खूशी की बात ये है कि अब मंदर के निर्मान का कार जल्द ही शुरू हो यूपी के बेसिक शुक्षा मंप्री सतीश दिवेदी ने कहा है कि अध्याराम मंदर निर्मान कोई लोकल मुद्दा नहीं है निर्ट गोपाल दास की नाराजगी पर उन्होंने कहा कि अगर कोई नाराज है तो इसके केंद्र सरकार संज्यान लेगी ये उनके विशे की बात नहीं है अयोध्या राम मंदर के निर्मान का इंतजार सिर्फ अयोध्या वासी ही नहीं बलकि पूरा विश्व करता है राम मंदर ट्रस्ट को मंजूरी मिलने पर उत्राखन के पूर्व सीम हरीश रावत ने बीजेपी पर आरूप लगाते हुए का है पूर्व सीम हरीश रावत पहुँचे उन्होंने ई रिक्षा चालकों का समतन किया उन्होंने कहा कि जिस तरीके के नियम कानून इनके लिए बनाए गये हैं उससे इनकी बरबादी निश्चित है हलधवानी में कॉंग्रिस कारकर्टाओंने के इंदर सरकार का पुतला नहिन करते हुए सैनिकों का उत्पिडन करने का रूप लगाया है कॉंग्रस जिला महमंत्री हेमंत्साहू के नेथित में प्रदेशन कर रहे कॉंग्रस कारकरताओं ने उत्राखन के सैनिक रमेश बहुगुणा की सियाचिन में ठंड से मौत हो जाने के बाद केंदर सरकार पर सवाल खड़े किये हैं कॉंग्रस नेताओं ने कहाए कि प्रदा मंत्री मोधी राशवाद और सैनिकों की बात करते हैं लेकिन सैनिकों को सुवधाओं के अभाव में उनकी मौत हो जाती है जो कि एक बड़ी लापरवाही है उन्होंने रक्षा मंत्री से स्तीफे किमाने के दिए वारंसी पहुँचे उतर प्रदेश के ख्रशी मंत्री सूरुपृत्प्रिताप शाही ने उतर प्रदेश में 8000 सोलर पँप लगवाय जाने का एक अलान किया है। दुशी मंत्री सूर्फरताप शाही ने राम जन भूमी पर भव्य मंदर बनाया जाने को लेका है ट्रस्ट के निर्मान होने पर खुशी जाहिर करते हुए विपक्षपर आतंकवादियों को सनरक्षन देने का रूप लगाया है उतरप्रदेश के गौतम बुद्नगर जिले के जेवर में बन रहे है नोईडा अंतराश्री एरपोर्ट को पर्यावरणिये मंजूरी मिल गई है उतरप्रदेश मुखिमंट्री कारयाले के प्रिंस्पल सेकरेटरी स्पी गोईल ने ट्वीट कर इस बात की जान कारी थी है राम मंदिर ट्रस्ट की घोशना के बाद जहां एक तरफ साधू संतों में खुशी का महौल देखने को मिल गाए वहीं अयुद्या के हनुवान गढ़ी में दिवाली मनाई गई है जिसमें संतों ने मिलकर मंदिर की सीडियों पर दीपक चला दहरादून में अपन नीजी सच्चिव भरती परिक्षा 2017 के आविदन करताओं ने सरकार से रहाती मांग की है वेरोजगार युवाओ का नेट्पेत्व कर रहे है रविंद्र जुगरान का रूप है कि एक तरफ सरकार ने मौजूदा साल को रोजगार वर्ष भुर्षित किया है तो वही दूसी तरफ अपन नीजी सच्चिव भरती परिक्षा 2017 में करीब 2,000 आविदन करताओं को मुख्य परिक्षा से बाहर किया गया है जो समझ से परे है आविदन करताओं ने सरकार से बेरोजगार युवाओ को राहर दिन के मांग की विलूप्त हो रहे सनो लिपर्ट के संदक्रों की फावायद वन महकमेने तेज करती है सनो लिपर्ट की वास्तविक स्तिती का खाख तैयार करने के लिए वन्विभाग कंजर्वेशन सेंटर होलेगा इसके माध्यम से स्नो लेपर्ट से जुड़ी तमाम जानकारिया यहां मिल पाएंगी और प्रदेश के हाई अल्टिट्यूट के एडिया में इंप्रूव्मेंट भी देखने को में लेगा बद्रिनाद धाम में रिकॉर्ड बरबारी हुई है बद्रिनाद धाम पहुशने के रास्ते जगा जगा ग्लेशियर आने से पूरी तरह से बंद पड़े को बोट की परिक्षाव में नकल पर रोक लगाने के लिए मुरादबाद जिले में कंच्रोल रूम तयार कर लिए गये हैं कंच्रोल रूम से जिले के 102 परिक्षा केंदरों में लगे CCTV को जोड़ा जाएगा और परिक्षा की हर गतिवी पर नजब रखा जाए मेरच के मिलिटरी ग्रेट इंजिनिरिंग सर्विस के ऑफ़स में आज CBI ने चापे माली की है इस दोरान इंटेलिजन्स विरों ने ओफ़स में काम करने वाले अधिकारी बीवी फिसाद रेड़ी के को रंगे हाथों रिश्वत लेते गरफ़तार किया अधिकारियों के मताबिक चेकेदार ने रिश्वत लेने के लिए शिकायत पहले ही बज़ कराई देश में C.A. को लेकर हर जगा विरोध प्रदिशन किये जा रहे हैं वही दूसरी तरफ विरोधियों की बुद्धी के लिए हवन भी किये जा रहे हैं अलिगण में भारतिये जनता युवा मोर्चा ने उपद्रवियों के लिए बुद्धी शुद्धी यग किया है पीन ये तत्काल प्रभाव से चौकी फिभारी को निलंबित करते हुए पूरी पुलिस चौकी पर कारवाही की है। एक चौरी की बाइक और पांच लाग की नगदी की परामत हुए रामपुर में ट्रिपल मुडर से हरकंप मच गया है कर्स से परेशा आने सराफा वैपारी ने अपनी पत्मी और 6 महीने के वच्चे को गोली मार कर मौत पे खाट उतार दिया। हत्या के बाद सराफा वैपारी ने खोद को भी गोली मारी है। मृते पर गहरा शोक वैक्त किया है? उन्होंने मृतकों के शोक संतप्त परिजनों के प्रती अपनी संबेदना भी व्यक्त की है। सीम ने घटना से प्रभावित वेक्तियों को हर समभव रहाद दने की कोशिश बताई है इसके साथ ही दोशियों के खलाब बहुत सक्त कारवाई की बार पिते ही प्रियागराज के हंडिया इलाके में एक ही परिवार के चार लोगों के शव मिलने से संसनी कल गई गर में महिला समेत तीन बच्चों का शव मिला है सुबह कापी देर तक घर से किसी की आवाज नहीं आने के बाद लोगों ने किसी तरह खिड़की से देखा तो सभी लोग मृत पाए गए ग्रैमनों का कहना है कि कमरा अंदर से बन था शवो पर किसी प्रकार की चोच के निशान भी नज़र नहीं आ रहे हैं मौके पर पहुंची फुलिस ने आत्महत्या की आश्रंका चिताई है पोशामभी में गैंग रेप के आरोपियों को विशीर्स अदालत में उम्रकैद की सजा सुनाई है वही कोट ने इस मामले के हर मुल्जिम पर एक लाग तिरासी हजार रुपे का जुर्माना भी लगाया है द्रसल सिकंबर में खेच से चारा लाने गई फीड़ता के साथ आरोपियों ने गैंगरेव किया था जिसके बाद पोस्को एक्ट के तहट मुकदमा दर्ज किया गया बहराइच के बक्षीपुरा इलाके में आपकारी वभाग ने चापे मारी करते हुए नकली स्वराब बनाने के एक गिरों का खुला सकिया पुलिस ने मौके से बड़े पैमाने पर बड़ी कमपनियों के धकन व्रैपर और चार वहन भी सीज़ दिये हैं पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने बाबा की हत्या के आरूप में उनके सेवादार तीरत सिंग को गिरफतार किया है पुलिस ने आरूपी सेवादार को नैनिताज जुला कोर्ट में पेच किया पुलिस की गिरफत में आये सेवादार ने बताया कि घटना वाले दिन बाबा और उनकी किसी बात को लेकर विवाद हो गया था जिसके बाद सेवादार ने उनकी हत्या कर बुलन शहर में NH91 पर प सवार चार बदमाशों को गिरफतार कर चुए बुलन शहर कोतवाली दिहाद के सेवादा के पास एक निर्वाना धीन सिवर लाइन के गड़े में हादसा हो गया इस दोरान तीन मजदूर गड़े के अंदर ही फस गए वहीं दो मजदूरों को पुलिस और अस्थानी लोगों की वदद से बाहा निकाला गया है लेकिन बचाओ टीम के पूरी कोशिश करने के बाद भी तीसे मजदूर को नहीं बचाया जासका सहारनफुर में ग्रामिडों ने आवारा पश्चुओं को पकड़ कर गाओं के ही प्राइमरी स्कूल में बंद कर दिया गाओं वालों की माने तो आवारा गोवन चे उनकी फसलों को भारी मुद्सान पहुन कर रहे थे जिल्ला पुर्शासन से कई बार इसकी शिकायत की गई इसके बावजूद कोई समाधान नहीं होने पर ग्रामिडों ने ये कदम उठाए बागपत में एक मामूली सी बात को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया विवाद में पांच लोगों के घैल होने की खबर है सभी घैलों को सीएसी बड़ाओत में भरती करवाया गया है जबकि एक यहालत गंभीर बताई जारी है फिलाल पुलिस उच्टाच कर मामले की जाच करने में चुटी जई नौज़ा में पुलिस ने हनी ट्राप गैंग का खुलासा किया है यह गैंग लोगों को रेप जैसे गंभीर मामलों में फसाने की धमकी देकर उनसे पैसे वसूलता था मामले में पुलिस ने दो लोगों को गुरफतार किया है जबकि अन्न तीन फरार बताय जाने अलमोडा के मुख्य शुक्षा अधिकार ये जगमोहन सोनी को विजलन्स की टीम ने 15,000 की घूस लेते रंगे हाथों के रफतार किया है वहीं उनके कमरे से चापे माली कर 1,23,000 उपर भी बरामत दिये गया हमीरपूर जिले में अलाव ताप रहे लोगों पर कार ने खहर बर पाया है तेज रफतार कार ने आग ताप रहे लोगों को रौन दिया है इस हाथसे में एक रेक्टी की मौत हो गई है जब कि 5 लोग घायल बताय जा रहे है जिसमें 2 महिलाए और 3 बच्चे शामिल है सभी लेंडर में आग लगने से हड़कम पमच गया आग लगने के बाद आननफानन में लोगों ने आग तरकाबू पाया वहीं इस हाथसे में दो लोग गंभी रुप से जुलस गया है साथी घर में रखा लाखों का सामान जलकर खाक हो गया कनौच के तिर्वा इलाके में 24 जन्वरी को ही सराफा वैपारी से लूट पार्ट की घटना का पोलिस ने पर दाफाश कर लिया है कानपूर में शादी समारों में शामिल होने गए दो पक्षों में कहा सुनी को लेकर जम कर मारपीट हुई मारपीट में दोनों पक्षों के लोगों ने एक दूस्ते पर जम कर लाकी डंडे बीचला है इसमारपीट में चार लोग बुरी तरह से पहल हो गए प्रताबगर के लालगन जिलाके में अग्याद बदमाशों ने दुकानदार को गोली मार दी है गोली मारने के बाद बदमाश परार हो गया है जालोन के दौरा थाना शेत में कुछ अध्यात हमलावरों ने एक किसान की बेरहमी सहत्या कर दी हमलावरों ने शब को किसान के घर के बाहर पेख दिया किसान के हत्या से गाओं में संसरी फैल गई है सुशना पर पहुंची पुलिस और फोरेंसिक तीम जाँच में चुट गई हमीरपुर में जाइवर के लापरवाही सामने आई है तीज रफ्तार बोलेरो ने सड़क किनारे बैठ के लोगों को कुचल दिया हासे में की मौत हो गई है और आट लों भायल बताया जो आ रहे है गायलों में बच्ची और महिलाए भी शामिल है कशार गाओं के पास यह हाथ सा पेश आए दहरादून के कॉर्वेट टाइगर रिजर्व के जिकाला जोन में राम गंगा नदी के किनारे तीन बागों के प्लास्टिक खाने का फोटो प्रकाश में आने से अब सरों में खलबली में प्लास्टिक की बाल्टी को खाते हुए नज़रा रहे है जानकारी आपको बता दे कि वन इलाके में प्लास्टिक पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा होता है साथिया विकारी ये भी जानना चाहते है कि आखिर बाल्टी में ऐसा क्या था जो बाल्ट खारे मेरट में चीन से लोटे दमपती समय इते तीन लोगों में कोरोना वाइरस की आश्वंका के चलते स्वास्वभाग ने इनके सैंपल जाज के लिए केजी एम्यू लखनाउ खेज दिया है स्वास्वभाग ने कोरोना वाइरस को लेकर मेरट में 17 लोगों की सुची जारी की जो 31 दिसंबर से 29 जैन्वरी के बीच चीन से वापस आए थे जिनने से 54 की तलाश की जा चुकी है तीन लोगों को संदिक्द मिलने पर उनकी जाज सैंपल के लिए लखना उपे चांगे लखिमपुर्खीरी के मेहवा गंज दिवासी मुहम्मद हफीज मंसूरी को कोरोना वाइरस की जाज के लिए जिला स्पताल के आई सूलिशन वॉर्ड में भरती कर राए गया हफीज मंसूरी अभीचीन से लोट है, हाला कि हफीज में कोरोना वारिस का कोई लक्षण नजर नहीं आ रहा है। के रेशो से बने चपल, टोक्री और अन्य समान भी बना कर दिता है। क्या है। तो हुआ है। यह जा रहा रहा है।